जावा सीखने के लिए हमारे Channel Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
हाय गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे constructor, कि जावा में constructor क्या होता है। सबसे पहले स्टार्ट करूंगा what is constructor definition से। फुल एक्सप्लेनेशन मतलब constructor कितने टाइप का होता है, constructor बनाने का syntax क्या है और इसके सारे पॉइंट्स जो आपको जानना ज़रूरी है वो सभी बताऊंगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, ये होता क्या है। Constructor is a special type of method whose name is same as class name. Constructor एक स्पेशल टाइप का मेथड होता है जिसका नेम आपके क्लास नेम के जैसा सेम होता है। जो भी क्लास का नेम रहेगा वही हमारे constructor का भी नेम रहेगा, जो कि एक स्पेशल टाइप का मेथड होता है, ठीक है। अभी आपको ये तो constructor का बेसिक डेफिनेशन हो गया। इंटरव्यू में अक्सर पूछा जाता है कि constructor बनाने का पर्पस क्या है, इसका मेन काम क्या है। तो आपको ये पॉइंट वहाँ पे बोलना है। सबसे पहला, the main purpose of constructor is initialize the object. Constructor बनाने का मेन पर्पस ये होता है कि ये ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज कर देता है। मान लो हमारे पास क्लास में दो इंस्टेंस वेरिएबल है और हमने उनमें कोई वैल्यू इनिशियलाइज नहीं किया है, तो जब हम उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो constructor अपने आप कॉल होगा। तो उस टाइम पे कंपाइलर अपने से constructor ऐड कर देगा अगर हम नहीं बनाते हैं तब, और अपने से ही उन दोनों इंस्टेंस वेरिएबल में वैल्यू इनिशियलाइज कर देगा constructor, ठीक है। तो इसीलिए constructor का मेन पर्पस होता है ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज करना, और इंस्टेंस वेरिएबल तो ऑब्जेक्ट का ही पार्ट होता है। सेकेंड पॉइंट आपको क्या याद रखना है, every Java class has a constructor. Java में आप जो भी क्लास बनाते हो ना, हर एक क्लास में एक constructor होता है और उस constructor का नाम होता है default constructor. अगर आप अपने से बना देते हैं तो कंपाइलर नहीं ऐड करेगा, लेकिन अगर आप अपने से कोई constructor नहीं बनाते हैं तो जावा कंपाइलर क्या करता है कि क्लास में अपने से constructor ऐड कर देता है डिफ़ॉल्ट टाइप का, ठीक है। मैं प्रोग्राम में आपको ये प्रूफ करके दूंगा। थर्ड पॉइंट क्या है, a constructor is automatically called at the time of object creation. जब भी हम क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं ना, तो ऑब्जेक्ट क्रिएट करते ही constructor हमारा कॉल हो जाता है अपने आप। लास्ट पॉइंट क्या है, a constructor never contain any return type including void. Constructor कोई भी रिटर्न टाइप कंटेन नहीं करता, इनफैक्ट वॉइड भी नहीं होता constructor के केस में। आप यहाँ पे syntax ही देख लो। सबसे पहले तो ये हमारा क्लास है, क्लास का नेम, और इसी क्लास के अंदर देखो क्लास नेम का ही एक स्पेशल मेथड है, यही हमारा constructor है। ये constructor की हमारी बॉडी है, यहाँ पे हम कोड लिखेंगे अंदर में जो भी आप लिखना चाहें। तो आप देखो गाइस, क्लास का नेम और यहाँ भी क्लास का नेम ही होगा, दोनों सेम होगा। तो ये हो गया constructor का syntax और सारे पॉइंट्स। अभी चलो मैं आपको एक प्रोग्राम बना के दिखाता हूँ कि कैसे जावा के हर एक क्लास में एक default constructor होता है और वो वैल्यू को ऑब्जेक्ट में इनिशियलाइज करता है।
आप बस हमारे प्रोग्राम को स्टेप बाय स्टेप देखते रहिएगा, आपको सारा पॉइंट समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलो हम प्रोग्राम लिखना स्टार्ट करते हैं कि लिखना कैसे है, constructor बनाना कैसे है। सबसे पहले तो आपको एक सिंपल सा क्लास बनाना है। जैसे मैं यहाँ पे ए नाम का एक क्लास बनाया हूँ। मैंने क्या बोला था, constructor जो होता है आपके क्लास के नेम का जैसा ही उसका भी नेम होता है, सेम होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ए नाम का ही अगर हम एक स्पेशल मेथड बनाते हैं ना, तो वही होता है constructor. तो देखो जो क्लास का नेम है वही इसका भी नेम है, और मेथड में क्या होता है, ये पैरेंथेसिस लगा रहता है, इसीलिए बोला जाता है constructor एक स्पेशल मेथड होता है। और यहाँ पे रिजल्ट को डिस्प्ले कराने के लिए हम एक और मेथड बना रहे हैं वॉइड शो नाम का। आप चाहो तो इसी constructor के अंदर ही अपने वैल्यू को डिस्प्ले कर सकते हो, पर मैं अलग से एक और मेथड इसके लिए बना लिया हूँ, ठीक है। अभी हमारे पास क्लास में क्या होगा, इंस्टेंस वेरिएबल होगा। तो मैंने एक इंटीजर टाइप का ए नाम का इंस्टेंस वेरिएबल बनाया और मैंने सेम स्ट्रिंग टाइप का एक नेम नाम का भी इंस्टेंस वेरिएबल बनाया। तो देखो यहाँ पे हमारे पास दो इंस्टेंस वेरिएबल है और इनमें हमने कोई भी वैल्यू अभी तक इनिशियलाइज नहीं किया है। तो वैल्यू हम इनिशियलाइज करते हैं यहाँ पे। अगर मैं ए में डाल दूँ ज़ीरो और अपने नेम वाले वेरिएबल में डाल देता हूँ मैं वैल्यू नल, ये मैंने वैल्यू इनिशियलाइज कर दिया। यहाँ पे देखो मैंने खुद का constructor बनाया है और खुद से वैल्यू मैं इनिशियलाइज कर रहा हूँ, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे बस अपने रिजल्ट को डिस्प्ले करना है। तो मैं वॉइड शो मेथड के अंदर system dot out dot print में यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, ए को प्रिंट करूँगा, उसके बाद स्पेस रहेगा बीच में, फिर मैंने नेम वेरिएबल को भी अपने यहाँ पे प्रिंट कर दिया एन ए एम ई, ठीक है। तो देखो अपना कोड रेडी है। सबसे पहले इस क्लास का हमें ऑब्जेक्ट बनाना होगा। तो ऑब्जेक्ट बनाने के लिए हम एक अलग क्लास बना रहे हैं बी नाम का, ठीक है। यहाँ पे होगा मेन मेथड और इसी मेन मेथड के अंदर हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे अपने क्लास ए का, क्योंकि सारा Coding तो इसी ए के अंदर लिखा है मैंने। तो चलो यहाँ पे class name A, object reference variable का नेम मैंने आर ई एफ दिया, न्यू कीवर्ड मेमोरी एलोकेट करने के लिए, और ये जो मैं लिख रहा हूँ ना यही है constructor. जैसे ही मैंने क्लास ए का ऑब्जेक्ट बनाया न्यू कीवर्ड से रेफरेंस वेरिएबल आर ई एफ, तो ये जो है ना ये constructor है। तो ऑब्जेक्ट क्रिएशन के टाइम ही ये क्या करेगा, अपने आप को कॉल कर लेगा, यानी इसको कॉल कर देगा। और इस constructor को कॉल करने के लिए हमें किसी भी तरह का डॉट ऑपरेटर से उसे मैनुअली कॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। ये जो है अपने से कॉल हो जाएगा क्योंकि हमने ये लिख दिया है। लेकिन ये जो शो मेथड है इसे हमें कॉल करना होगा। Object reference R E F dot show अगर हम लिखेंगे तभी ये हमारा कॉल हो पाएगा शो मेथड, क्योंकि ये एक नॉर्मल मेथड है। तो सबसे पहले इतना का रिजल्ट आपको मैं दिखाता हूँ। इसे सेव कर लेते हैं डेस्कटॉप लोकेशन पे बी डॉट जावा नाम से। देखो जिसमें ऑब्जेक्ट बना रहे हो मेन मेथड है, उसी क्लास का नेम से प्रोग्राम को सेव करना है।
अभी मैं इसे कंपाइल कर रहा हूँ, देखो ये कंपाइल हो गया। अब मैंने इसे रन करा तो आउटपुट हमारा आ गया ज़ीरो और नल, जो हमने constructor बना के अपने इंस्टेंस वेरिएबल में इनिशियलाइज किया था वैल्यू, वो आ चुका है। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बोला था कि जावा के हर एक क्लास में एक default constructor होता है, तो उसे कैसे प्रूव करेंगे हम अभी करते हैं। अभी देखो मैंने अपने constructor वाले पार्ट को कमेंट कर दिया, समझ लो ये हट चुका है, ये है ये नहीं है, ठीक। तो अगर अभी मैं आपको रिजल्ट दिखाऊं, यहाँ पे मैंने फिर से कंपाइल किया और यहाँ पे रन किया, तो अभी देखो सेम आउटपुट फिर आ रहा है। इसका मतलब ये प्रूव होता है कि इस बार जब constructor यहाँ पे हमारा नहीं था तो जावा कंपाइलर जावा सी ने क्या किया, अपने से एक constructor यहाँ पे उसने ऐड किया। इसी तरह का सेम constructor उसने अपने से ऐड किया, constructor भी ऐड किया और साथ ही साथ ये इंस्टेंस वेरिएबल में उसने अंदरे अंदर वैल्यू भी इनिशियलाइज कर दिया। तभी तो हमारा आउटपुट में सेकेंड टाइम भी ये देखो जीरो और नल आ रहा है। ये जीरो वैल्यू हमारा इंटीजर टाइप के वेरिएबल का डिफॉल्ट वैल्यू है और नल वैल्यू हमारा स्ट्रिंग टाइप के वेरिएबल का डिफॉल्ट वैल्यू है। तो constructor क्या करता है, सिर्फ और सिर्फ इंस्टेंस वेरिएबल में वैल्यू को इनिशियलाइज करता है। तो इंस्टेंस वेरिएबल क्या होता है, इंस्टेंस वेरिएबल ऑब्जेक्ट का ही पार्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बोला था constructor जो है ऑब्जेक्ट को इनिशियलाइज करता है। तो इनिशियलाइज मतलब ये इंस्टेंस वेरिएबल में वैल्यू इनिशियलाइज किया तो ये इंस्टेंस वेरिएबल ही तो ऑब्जेक्ट का पार्ट है। तो इस वीडियो में मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है। आने वाले वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि जब कंपाइलर खुद का default constructor ऐड कर दे रहा है और हमें दोनों में देखो सेम रिजल्ट आ रहा है, तो हम अपना खुद का default constructor क्यों बनाते हैं, ये मैं आपको default constructor वाले वीडियो में बनाऊंगा कि हमारा पर्पस क्यों होता है खुद का default constructor बनाने का जब कंपाइलर खुद का लगा देता है।
TypesofConstructor की अगर बात करें हम जावा में, तो जावा में हमारे पास फोर टाइप्स के constructor होते हैं। पहला होता है private constructor, सेकंड होता है default constructor, third parameterized constructor और लास्ट में चौथा नंबर पे copy constructor. तो इन तीनों constructor के बारे में उम्मीद करते हैं आप कुछ ना कुछ जानते होंगे, क्योंकि आपने सी प्लस प्लस में ज़रूर पढ़ा होगा। लेकिन जावा में ये private constructor एक नया constructor है, इसके बारे में भी हम आपको डिटेल में बताएंगे और इन सभी के बारे में आने वाले वीडियो लेक्चर में एक एक करके डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो पसंद आया हो लाइक करो, शेयर करो, Channel पे नए हैं Channel को SUBSCRIBE कर दो।